Hello students, welcome to the Vrddhi Academy. Last मैंने आपको बताया था कि कैसे हमारा डेटा रिप्रेजेंट होता है, कोई भी इंफॉर्मेशन हमारी किस किस फॉर्मेट में कौन से कौन सी चीज़ें हमारी यूज़ होती हैं, कैसे हमारा बाइनरी कोड में कोई भी अल्फ़ाबेट टेक्स्ट कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है। आज हम पढ़ेंगे operating systems के बारे में। operating system हमारा एक सॉफ्टवेयर है। कैसा सॉफ्टवेयर है वो? सिस्टम सॉफ्टवेयर है। operating system हमारा एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है और वो क्या करता है? इंटरफेस प्रोवाइड करता है। इंटरफेस प्रोवाइड करता है किस लिए? वो हमारा एक इंटरफेस, एक मीडियम प्रोवाइड करता है जिसके थ्रू हम जिसके थ्रू हम जिसके इस्तेमाल से हम हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर एंड यूज़र्स के बीच में कनेक्शन बना सके। मतलब operating system क्या होता है? एक हमारा सिस्टम सॉफ्टवेयर है, हम हमें एक इंटरफेस प्रोवाइड करता है, हमें एक मीडियम प्रोवाइड करता है जिसके थ्रू हम हम यूज़र्स हैं, हमें हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों ही यूज़ करने हैं। हार्डवेयर के थ्रू, हार्डवेयर को टच करने के बाद ही हम सॉफ्टवेयर्स का यूज़ करते हैं। तो उन सब का इंटरेक्शन बनाता है, इंटरेक्ट करता है उन तीनों चीज़ों को, यूज़र को, हार्डवेयर को एंड सॉफ्टवेयर को। किसके थ्रू? एक इंटरफेस के थ्रू। अब इंटरफेस भी हमारे दो टाइप के होते हैं। operating system क्या हो गया? एक हमारा सिस्टम सॉफ्टवेयर है, इंटरफेस प्रोवाइड करता है। अब इंटरफेस भी हमारे दो टाइप के होते हैं। First one is C U I और सेकंड वन is ji you आई। ठीक है, और सी यू आई की क्या फुल फॉर्म होती है? करेक्टर यूज़र इंटरफेस। जैसे कि आप सभी जानते हो, जब हमारे कंप्यूटर्स बने थे तब हमारे सबसे पहले कौन सी यूज़ होती थी, कौन सा इंटरफेस यूज़ होता था? operating system में हमारा सबसे पहले करेक्टर यूज़र इंटरफेस यूज़ होता था, जिसमें कि हम क्या देते थे? कमांड्स देते थे। इसमें क्या होता है, ग्राफिकल में हमारे पास आइकन्स होते हैं और उनको टच करने के बाद हमारा कोई भी एप्लीकेशन रन कर जाता है, कोई भी प्रोग्राम रन करता है। और लेटेस्ट हमारा ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस पे ही वर्क चलता है। मतलब जो भी हम काम कर रहे हैं वो किस इंटरफेस पे कर रहे हैं? ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस पे। अब बात करते हैं कि सी यू आई और जी यू आई क्या करता है। ये तो हो गई इनकी फुल फॉर्म। अब सी यू आई में क्या होता है, हमें कमांड देने के बाद हमें कमांड देनी होती है इसमें किसी भी प्रोग्राम को या एप्लीकेशन को चलाने के लिए, एप्लीकेशन को यूज़ करने के लिए। मान लिया हमें कोई भी मैसेज ओपन करना है तो उसके लिए हमें कमांड देनी होगी, हमें एक कमांड लिखनी होगी, मींस ओपन मैसेज। हमें एक मैसेज शो करना है, मैसेज ओपन करना है तो उसके लिए हम कमांड देंगे ओपन मैसेज या फिर शो मैसेज। तो वो डिपेंड करता है कि उसमें हमारी कौन-कौन सी कमांड्स यूज़ करते हैं। अब बात आती है जी यू आई की। जी यू आई में क्या होता है, हमारा फुल फॉर्म होती है ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस, और इसमें हमारे प्रोग्राम्स, हमारे प्रोग्राम्स और एप्लीकेशंस, एप्लीकेशंस का इस्तेमाल हम आइकन्स को प्रेस करने के बाद आइकन्स को टच करते हैं या फिर उस पर हम क्लिक करते हैं तभी हमारा वो ओपन होता है या तभी हम उसको यूज़ करते हैं। जैसे नॉर्मली अब हम विंडोज़ में यूज़ कर रहे हैं, कोई भी आइकन है, कोई भी एप्लीकेशन है, हम जब भी Computer वाला पार्ट खोलना होता है तो हम Computer पे क्लिक करते हैं। जब हमें उस पर कोई भी, जैसे हमारे पास मोबाइल फ़ोन है, उसमें हमारी इतनी सारी एप्लीकेशंस हैं, सब टच स्क्रीन का वर्क हो रहा है और सबके अपने अलग-अलग आइकन्स हैं। मैसेजेस के लिए अलग है, कॉन्टैक्ट्स के अलग है, कॉल्स के लिए अलग है, व्हाट्सएप के लिए अलग है, सबके आइकन्स डिसाइडेड हैं। तो जिस भी हम आइकन पर क्लिक करेंगे वही एप्लीकेशन हमारी यूज़ होगी, वही एप्लीकेशन हमारी खुल के आएगी। अगर हमें मैसेज पढ़ना है तो हम मैसेजेस पे क्लिक करते हैं, देन उसमें हमारे इनबॉक्स, आउटबॉक्स, उन पर क्लिक करते हैं, तो वो सब हमारा आइकन्स के बेस पर है, टच के बेस पर है। ठीक है, सी यू आई में हम कमांड्स देते हैं। तो इतना आपको समझ में आ गया होगा कि operating system अगर होगा तो ही हमारा सिस्टम स्टार्ट होता है, क्योंकि वो हमारा क्या देता है, इंटरफेस क्रिएट करता है, एक हमें मीडियम देता है हम इन तीनों चीज़ों को इंटरेक्ट कराने के लिए। टाइप्स हो गया, अब हम पढ़ते हैं टाइप्स ऑफ operating system. तो फर्स्ट वन है हमारा टाइप्स ऑफ operating system में बहुत सारे टाइप्स हो जाते हैं कि कौन-कौन से operating systems हमारे आते हैं। तो सबसे पहले हमारे जो यूज़ होते थे बैच operating systems यूज़ होते थे। उसमें क्या होता था, उसमें प्रोग्राम्स को हम एक बैच में, एक हमने बैच बना लिया कि उसी तरीके से उसी प्रायोरिटी के बेस पे उसी नंबर पर वो हमारे रन होंगे। जैसे कि फर्स्ट वन हो गया हमारा बैच operating system.
Batch operating system, OS मैंने operating system लिखा है। बैच operating system में क्या होता है, जो सिमिलर प्रोग्राम्स होते हैं, सिमिलर प्रोग्राम्स को हम एक बैच बना देते हैं। उसके बाद और फिर प्रोसेसर उस बैच को प्रोसेस करता है। सबसे पहले उसी को ही एग्जीक्यूट करता है। पूरा कंप्लीट होने के बाद ही आप बीच में इंटरप्ट कर सकते हो, बीच में आप अपनी कोई और एप्लीकेशन यूज़ कर सकते हो। मीन्स जो सिमिलर प्रोग्राम्स हैं, मान लिया हमें कुछ चीज़ें प्रिंट करानी है तो पहले एक, एक पेज प्रिंट हो गया, देन हमने उसमें बैच बना दिया, then second, then third, fourth, मतलब जो प्रिंटर का रिसोर्स है पहले उसका वर्क कंप्लीट होगा, प्रिंटर रिसोर्स का वर्क कंप्लीट होगा, उसके बाद ही आप दूसरा यूज़ कर सकते हो कोई भी रिसोर्स, कोई भी application. Resource means input output devices, input and output devices. Next है हमारा multi processing. Second one is, first one is batch processing. Batch operating system में सिमिलर प्रोग्राम्स का हमने एक ब्लॉक बना दिया है, ब्लॉक्स मल्टीपल ब्लॉक्स आ गए, मतलब मल्टीपल बैच बना दिया है, फिर हमें उस, हमने उसको प्रोसेसर प्रोवाइड कर दिया है प्रोसेस करने के लिए। देन आता है हमारा multi processing operating system. Operating multi processing operating system. Multi processing operating system हमारा किस लिए यूज़ होता है? सिर्फ और सिर्फ इंक्रीज, किस, क्या इंक्रीज करने के लिए? स्पीड को इंक्रीज करने के लिए यूज़ होता है ये। स्पीड को इंक्रीज मतलब बढ़ाने के लिए इस्तेमाल होता है। Multi processing means multi processor, मतलब हम क्या करते हैं, एक ही सीपीयू में, एक ही सिस्टम में मल्टीपल सीपीयूज यूज़ करते हैं। अब हमने बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं, बहुत सारी प्रोग्राम्स हैं, हमें क्या करेंगे, हम जब एक से ज़्यादा प्रोग्राम होंगे, more than More than one program will be execute, means एक से ज़्यादा प्रोग्राम हमारा क्या करेंगे, रन करेंगे। ठीक है, क्या होगा, more than one program will be execute on a multiple processor, on a multiple processor. जब हमें एक से ज़्यादा प्रोसेसर मिल जाएंगे काम करने के लिए, अब फॉर एन एग्जांपल हमें कोई काम करना है, ठीक है, हमने पा-, हमारे पास बहुत सारे काम हैं और हमने पूरा कंबाइंड सिंगल वर्क है वो हमारा, हमने कंबाइंड उसको ब्रेक कर लिया, ठीक है, हर प्रोग्राम कोई सिंगल पर्सन करेगा, तो सिंगल पर्सन को हम क्या मान लेते हैं, प्रोसेसर मान लेते हैं। तो उससे क्या होगा, अगर हमारे पास कोई काम है उसको हमने डिवाइड करके मल्टीपल पर्सन्स में डिवाइड करा है तो वो काम उतनी जल्दी होगा, उतने ही कम टाइम में होगा, स्पीड इंक्रीज़ हो जाएगी, टाइम कम लगेगा। ऐसे ही अगर हमें कोई भी प्रोग्राम या कोई भी एप्लीकेशन पर हमें कोई वर्क करना है, उसके लिए अगर हमारा मल्टीपल प्रोसेसर्स यूज़ होंगे तो क्या होगा, हमारा टाइम कम हो जाएगा और स्पीड हमारी क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी। तो नेक्स्ट आता है हमारा, अच्छा, अ, बैच operating system में हमारा कौन-कौन से operating system होते हैं, लाइक यूनिक्स। यूनिक्स हमारा for an example Unix operating system use होता था हमारा किसमें, as a batch operating system. Multi processing operating system हमारा कौन से होते हैं, Windows, Windows NT, Windows NT, Windows 2000 and Unix भी हमारा एज अ operating system, ये हमारे मल्टी प्रोसेसिंग operating systems हैं। नेक्स्ट है हमारा multitasking operating system. Next one is multitasking. Multitasking से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि जो हमारा सिंगल टास्क है वो तो रन होता ही है बैच में, सिंगल सिंगल को कंबाइन करने के बाद। अब जब बात आती है मल्टीटास्किंग की, तो मल्टीपल टास्क का operating system की मल्टीपल टास्क हमारा सिंगल operating system पर रन कर जाए, मल्टीपल प्रोग्राम्स हमारे सिंगल operating system पर रन होते हैं। तो इसमें क्या होते हैं, इसमें एक टाइम में मल्टीपल प्रोग्राम्स हमारे एग्जीक्यूट होते हैं या रन करते हैं।
मतलब क्या है कि एक समय में एक से ज़्यादा काम करना, एक से ज़्यादा टास्क को एग्जीक्यूट कराना या फिर रन कराना हमारा होता है मल्टीटास्किंग। अब इसका एग्जाम्पल है हमारा विंडोज़ operating system जो हम यूज़ कर रहे हैं। एक साथ हम मल्टीपल एप्लीकेशंस ओपन कर लेते हैं, ठीक है। मल्टीपल एप्लीकेशंस कैसे, एक साइड हमने पेंट खोल लिया, एक साइड हमने क्रोम खोल लिया नेट यूज़ करने के लिए, एक साइड हमने एक्सेल खोल लिया, एक साइड हमने पावर पॉइंट खोल लिया, एक साइड वर्ड खोल लिया। सारे टास्क हमने ओपन कर लिए, सारी एप्लीकेशंस हमने एक साथ ओपन कर ली है और एक साथ ही सिंगल प्रोसेसर से हम उसको यूज़ कर रहे हैं। नेक्स्ट है हमारा single user operating system. Single user operating system में एक ही यूज़र क्या करता है, एक ही यूज़र हमारा प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करता है, एक ही यूज़र एक टाइम में उसको प्रोसेसर को यूज़ करता है। Next is single user operating system. Single user में क्या होता है, एक समय इसमें हमारा ऑपरे इसमें एक ही यूज़र प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कराता है या फिर रन कराता है। मींस सिंगल यूज़र ही एक प्रोसेसर को, सिस्टम को एक बार में सिंगल यूज़र ही यूज़ करेगा। तो फॉर एन एग्जांपल हमारा हो गया M S DOS. M S DOS में क्या होता है, हमारा कमांड के थ्रू वर्क होता है, सी यू आई है ये हमारा, और विंडोज़ नाइन टी ये हमारा क्या है, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है। तो दोनों में क्या होता है, सिंगल यूज़र ही एक टाइम पर काम करता है। नेक्स्ट है हमारा multi user operating system. Next is multi user operating system. Multi user operating system.
जिसमें एक ही समय में बहुत सारे यूज़र्स प्रोग्राम को यूज़ करते हैं, यूज़ करते हैं या फिर उसको रन करते हैं। और इनके एग्जाम्पल है हमारे कौन-कौन से, अ, operating systems थे जो यूज़ होते थे, यूनिक्स operating system और वी एस एम एक operating system था, वो हमारा मल्टी यूज़र operating system की तरह वर्क करता था। नेक्स्ट है हमारा distributed operating system. Sixth one is distributed operating system. Distributed operating system में क्या है कि हमारा जो operating system है वो डिस्ट्रीब्यूट हो गया। अब डिस्ट्रीब्यूट कोई भी चीज़ होनी है तो वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगी, एक नेटवर्क में डिस्ट्रीब्यूट होगी, कनेक्शन होगा उसका हमारा नेटवर्क से। डिस्ट्रीब्यूटेड operating system, तो ये इसमें क्या होता है, नेटवर्क से कनेक्टेड operating systems को, operating systems को हम डिस्ट्रीब्यूटेड operating system बोलते हैं। डिस्ट्रीब्यूटेड operating system मतलब हमारा एक सिस्टम दूसरे सिस्टम से कनेक्ट है किसी एक सिंगल नेटवर्क के अंदर। तो क्या है इसका एग्जाम्पल, हमारा नेटवर्क है। Next one is real time operating system. Next one is real time operating system. Real time operating system भी हमारे टू टाइप्स के होते हैं, soft real time operating system और hard real time operating system. अब पहले देख लेते हैं रियल टाइम operating systems क्या होते हैं। रियल टाइम operating system, इसको हम ऐसे भी लिखते हैं आर टी ओ एस। क्वेश्चन हमारा ये भी आ जाता है कि आर टी ओ एस की क्या फुल फॉर्म है। इसमें क्या होता है, रियल टाइम में हमें फिक्स्ड टाइम में जो भी प्रोसेस प्रोग्राम को फिक्स्ड टाइम में और प्रोसेस को एग्जीक्यूट करने वाले या रन करने वाले operating systems को हम करने वाले operating systems को क्या बोलते हैं? Real time operating system, R T O S. अब ये भी हमारे दो टाइप्स के होते हैं, मतलब टू टाइप्स के होते हैं। कौन कौन सा? एक तो hard real time operating system और एक soft real time operating system. मतलब हमने किसी operating system को टाइम दे दिया है कि इतने टाइम में हमें वो प्रोग्राम या फिर वो वाला प्रोसेस या वो एप्लीकेशन हमें रन करानी है, उतने टाइम के लिए ही वो हमारा एक्टिव रहेगा। नेक्स्ट वन इज, और इसके एग्जांपल्स क्या है हमारे, आजकल एआई में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में हमारा यूज़ होता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी है जो हमारा real time operating system use करता है। हमने किसी भी मशीन्स, मशीन्स में यूज़ होता है हमारा। मशीन में हमारी जो, जैसे हमारी वॉशिंग मशीन है, उसमें हमने टाइमर सेट कर दिया कि इतने टाइम के लिए ही ये हमारा क्या करेगा, वॉशिंग प्रोसेस करेगा। फिर, फिर उसके बाद इतने टाइम सेट करने के बाद हमारा वो वहीं पर स्टॉप हो जाता है। फिर हमने ड्रेन का सेट किया हुआ है, वो ऑलरेडी उसमें ड्रेन हो जाता है और फिर अगेन वो उसको पानी को क्या करता है, फिल करता है, उसमें ड्रम में पानी फिल करता है। तो उसमें क्या है, फिक्स्ड टाइम हम सेट कर देते हैं, ना तो वो उससे पहले ख़त्म होगा और ना उसके बाद ख़त्म होगा। रिजिड हो गया है मतलब, ठीक है, फिक्स्ड हो गया हमारा रिजिड। अब ये हमारे टाइप्स क्या होंगे इसमें, हाँ तो एग्जाम्पल्स हो गया, ये हमारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में यूज़ होता है, मशीन्स में यूज़ होता है, और ये कहाँ यूज़ होता है हमारा, रोबोट्स में यूज़ होता है, रोबोट्स बनाने में यूज़ होता है, क्योंकि हमने उसमें एक प्रोग्रामिंग सेट कर दिया है, एक टाइम सेट कर दिया है, जिस टाइम पर मूवमेंट होगा उसी टाइम के लिए, उतने टाइम के लिए वो वर्क करेगा। नेक्स्ट वन इज हमारा टाइप क्या है, type of R T O S. Number one is hard real time operating system, hard real time operating system, and second one is soft real time operating system. Hard में क्या होता है, हम टाइम को चेंज नहीं कर सकते हैं। हम इसमें किसी भी प्रोग्राम को प्रोसेस करने के लिए, किसी भी प्रोग्राम को प्रोसेस करने के लिए टाइम, टाइम को चेंज नहीं कर सकते हैं।
और सॉफ्ट रियल टाइम में क्या हो सकता है, हमारा टाइम जो है वो चेंज हो सकता है कि कोई भी प्रोग्राम हमारा या तो हम उसको कम कर लें टाइम को या हम उसको ज़्यादा कर लें, तो इसमें हमारा टाइम चेंज नहीं होता है। Soft real time operating systems में क्या होता है, टाइम हमारा, time can be change according to the users. Users कौन है? जो एप्लीकेशंस को, प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कराता है। नेक्स्ट अब हम पढ़ते हैं कि operating system क्या होता है, टाइप्स हो गया, कौन-कौन से यूज़र इंटरफेस हमारे यूज़ होते हैं। अब बात करते हैं कि ये कौन-कौन सी सर्विसेज हमें प्रोवाइड करता है, क्या काम करता है operating system. अब स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट है हमारा services provided by the operating system. सबसे पहला क्या है, operating system क्या मैनेज करता है, सबसे पहले क्या सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है हमें कि हम अपने एडमिनिस्ट्रेटर पासवर्ड कर सकते हैं, है ना। कोई भी यूज़र लॉगिन बनाया है हमने, उसको पासवर्ड प्रोटेक्टेड कर सकते हैं, कोई भी हमारे अंदर की एप्लीकेशंस को, प्रोग्राम्स को, सिस्टम को यूज़ ना कर सके। तो सबसे पहले operating system क्या प्रोवाइड करता है हमें, सर्विसेज ऑफ operating system. तो नंबर वन इज सिक्योरिटी। इसमें क्या होता है, यूज़र को पासवर्ड प्रोटेक्टेड features देता है, जिससे कि वो क्या कर सके, पासवर्ड सेट कर सके। नेक्स्ट वन इज क्या करता है, जिससे कि हमारा जब पासवर्ड प्रोटेक्टेड होगा, मींस कोई भी अनऑथराइज्ड, जिसके पास ये अथॉरिटी नहीं है कि वो उसके सिस्टम को यूज़ कर सके, तो अनऑथराइज्ड एक्सेस से प्रिवेंट करता है, अनऑथराइज्ड एक्सेस से बचाता है। कैसे? सिक्योरिटी प्रोवाइड करके, ठीक है। Next one is, second one is control over, control over system performance. अब सिस्टम परफॉर्मेंस को कैसे कंट्रोल करेगा, जब उसके पास ये पता होगा कि कौन सा प्रोग्राम एग्जीक्यूट होना है, कब कितने टाइम में होना है, ठीक है। उसके पास रिक्वेस्ट भी आती है तो उसको वो हैंडल करता है और कितने टाइम में उसको रेस्पॉन्स करना है, इन सब का रिकॉर्ड रखता है। तो क्या रखता है, रिकॉर्ड रखता है ये operating system क्या करता है, रिकॉर्ड रखता है सर्विस रिक्वेस्ट की। अब सर्विस कैसी, चाहे वो हमारी कोई सी भी रिसोर्स की नीड हो, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस की नीड हो, उनकी रिक्वेस्ट, कोई भी हमने एप्लीकेशन एग्जीक्यूट करी है, खोली है, ओपन किया, उसको हम यूज़ कर रहे हैं, कितना टाइम उसको दिया जा रहा है, प्रोसेसर कितने टाइम में उसको कंप्लीट कर रहा है, उसको कितने टाइम में उसको रेस्पॉन्स दे रहा है, और ये सब चीज़ें वो क्या करके रखता है, मॉनिटर करके रखता है, रिकॉर्ड रखता है। Service request and service responses time. Next is क्या करता है ये, इम्प्रूव करता है हमारा operating system की परफॉर्मेंस को। जब वो रिकॉर्ड रखेगा तो उसको कंट्रोल भी करेगा, तो सारा कंट्रोलिंग का काम हमारा किसका हो गया, operating system का, सिक्योरिटी प्रोवाइड करने का। Next one is, third one is job accounting. Job accounting का मतलब है यहाँ पर कि प्रोसेस, जॉब को हम क्या बोलते हैं, जो जॉब को हम प्रोसेस भी बोलते हैं कि कौन सा प्रोसेस हमारा कब एग्जीक्यूट होना है, कौन सा प्रोसेस हमारा कब एग्जीक्यूट होगा, कब रन होगा, और उसमें सिंगल प्रोसेसर यूज़ होना है या मल्टी प्रोसेसर यूज़ होना है, ये भी कौन कंट्रोल करता है, ये भी कौन डिसाइड करता है, हमारा operating system. और मल्टी प्रोसेसर यूज़ होना है या फिर सिंगल प्रोसेसर यूज़ होना है, ये भी हमारा operating system ही डिसाइड करता है। और क्या काम होता है इसका कि कौन से टास्क को हमारा कौन सा रिसोर्स चाहिए उसको ट्रैक करता है, ट्रैक करता है ये हमारा। और ट्रैक क्या करता है, किस प्रोग्राम को कितना टाइम चाहिए प्रोसेसर का, और कौन-कौन से रिसोर्सेज चाहिए और कौन से रिसोर्सेज की ज़रूरत होगी। रिसोर्सेज क्या, हमारे इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, कौन-कौन से रिसोर्सेज की ज़रूरत होगी वो प्रोवाइड करता है। वो सब कौन हैंडल करता है, हमारा operating system. मतलब जॉब अकाउंटिंग में क्या रखता है, ट्रैक करके रखता है वो हमारा। एक तो कितने टाइम के लिए प्रोसेसर चाहिए एग्जीक्यूट कराने के लिए, और सिंगल चाहिए या मल्टीपल चाहिए, या फिर हमारे कौन-कौन से रिसोर्सेज उसकी ज़रूरत है कि वो हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाए। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, एरर डिटेक्टिंग एड्स। मतलब क्या करता है ये, एरर को डिटेक्ट, डिटेक्ट करता है। कैसे डिटेक्ट करेगा operating system? हमारे सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स की हेल्प से। तो next fourth one is error detection. Operating system क्या करता है, operating system डिटेक्ट करता है एरर्स को कि किस प्रोसेस में, किसी प्रोसेस में एरर आ रही हो तो उसको क्या करेगा, नोटिफाई करेगा, मतलब इन्फॉर्म करेगा किसको, यूज़र को, कि आपके प्रोसेस में एरर प्रोड्यूस हो रही है, हमें इस रिसोर्स की ज़रूरत है। अगर जैसे हम प्रिंट की कमांड देते हैं और हमारा उसमें प्रिंटर कनेक्टेड नहीं है तो वो रिसोर्स की नीड है, तो वो सब कौन डिटेक्ट करता है, operating system का ये काम होता है कि उस रिसोर्स की ज़रूरत है, वो चाहिए, तो उसके लिए वो एरर मैसेज शो करेगा, तो उसके लिए उसको नोटिफाई करता है। तो उससे क्या होगा, हमारा कोई भी प्रोसेस, कोई भी प्रोसेस हमारा माल फंक्शनिंग मीन्स फंक्शनिंग तो करेगा लेकिन गलत वे में नहीं करेगा। गलत वे में मतलब हमारा जो, अ, आंसर है वो करेक्ट ही प्रोड्यूस करेगा। कोई भी प्रोसेस हमारा माल फंक्शनिंग को क्या करता है, अवॉइड करता है।
किसके थ्रू? एरर मैसेज जनरेट करके, क्योंकि उससे क्या होगा, यूज़र को पता चलेगा किस चीज़ की ज़रूरत है, तो उसकी वजह से वो प्रोसेस हमारा एग्जीक्यूट प्रॉपरली होगा, हमारा रिजल्ट जो है, आउटपुट जो है करेक्ट देगा। तो ये क्या करता है, उस चीज़ को अवॉइड करता है। नेक्स्ट वन इज हमारा फिफ्थ वन है control, coordination between, coordination between user and software. मतलब क्या करता है, कोऑर्डिनेट करता है, एक, अ, हमें इंटरफेस प्रोवाइड करता है ताकि हमारा यूज़र और सॉफ्टवेयर एक दूसरे से क्या हो सके, इंटरेक्ट कर सके, एक दूसरे का यूज़ कर सके। यूज़र हमारा सॉफ्टवेयर को यूज़ करेगा किसके थ्रू, जैसे कि हमारा कोई भी प्रोग्राम है एग्जीक्यूट कराना है या रन कराना है, प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कराने के लिए कौन-कौन सी एप्लीकेशंस का यूज़ करते हैं, कंपाइलर का, इंटरप्रेटर का, इंटरप्रेटर का, असेंबलर का। प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कराने के लिए हमारा, हमारी कंपाइलर, इंटरप्रेट, इंटरप्रेटर और असेंबलर, लोडर्स, इन सब एप्लीकेशंस का क्या करता है, यूज़ करता है। मल्टीपल एप्लीकेशंस हमारी सिंगल प्रोग्राम में यूज़ हो जाती हैं। मल्टीपल एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स, कंपाइलर भी, इंटरप्रेटर भी, असेंबलर भी, लोडर भी। अगर कोई प्रोग्राम हमें एग्जीक्यूट कराना है, उससे पहले हमें कंपाइल कराना है तो कंपाइलर का यूज़ होगा, उसको रन कराने के लिए इंटरप्रेटर और असेंबलर्स का यूज़ होता है। मतलब असेंबलर क्या करता है, असेंबली लैंग्वेज का किसमें कन्वर्जन करता है, मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। तो ये सब इंटरेक्शन किसका होता है, यूज़र और सॉफ्टवेयर का। नेक्स्ट वन इज हमारा पॉइंट है memory management. Sixth one is memory management. अब कोई भी चीज़ है, कोई भी प्रोसेस है, मैंने आपको बताया था कि हमें वो प्रोसेस कहाँ लोड करना होता है, पहले operating system उसको कहाँ लोड करता है। सबसे पहले operating system उसको प्रोग्राम को किस में लोड करता है, प्रोग्राम को प्राइमरी मेमोरी में प्राइमरी मेमोरी में लोड करता है, ठीक है। अब प्रोसेस, कोई भी प्रोग्राम या प्रोसेस हमारा प्राइमरी मेमोरी में लोड होगा, उसके बाद हमारा operating system उसको एग्जीक्यूट कराता है। अब एग्जीक्यूट कराने के लिए उसको मेमोरी की ज़रूरत होती है, तो मेमोरी मैनेजमेंट में क्या करता है operating system, एलोकेशन और कितनी उसको मेमोरी की ज़रूरत है वो उसको एलोकेट करेगा, उसको देगा, ठीक है। और डी एलोकेशन का काम और उससे वापस मेमोरी लेने का काम, डी एलोकेशन हमारा मेमोरी का कौन मैनेज करता है, operating system ही डिसाइड करता है कि कितने टाइम के लिए हमें उसको मेमोरी देनी है और कितने टाइम के लिए और कितनी मेमोरी हमें उसे एलोकेट करानी है, कितने रिसोर्सेज हमें उसे एलोकेट कराने हैं। और रिसोर्सेज जब हमारे यूज़ हो जाएंगे, मेमोरी यूज़ हो जाएगी, प्रोग्राम एग्जीक्यूट कर जाएगा, उसके बाद वापस हम किसको रिटर्न कर देते हैं, वो हम वापस operating system का काम है वापस उस प्रोग्राम से एग्जिट करने का, मतलब हमें मेमोरी को फ्री कराने का काम भी सारा कौन करता है, operating system करता है। Next is processor management. Seventh one is processor management. अब हमें प्रोसेसर को मैनेज करना है कि कौन से प्रोसेस को कितना operating system टाइम देता है, कौन सा प्रोसेसर मतलब यूज़ होगा और कौन से प्रोसेस के लिए यूज़ होगा और कितने टाइम के लिए यूज़ होगा, ये सब कौन डिसाइड करता है, ये सब हमारा operating system ही डिसाइड करता है। तो seventh one is processor management. Operating system इसमें, इसमें operating system डिसाइड करता है कि किस ऑर्डर में प्रोसेस हम प्रोसेस क्या करेगा, यूज़ करेगा प्रोसेसर को।
मीन्स इसको क्या करते हैं, जैसे हमने प्रोसेस अलग-अलग प्रोसेसेस को नाम दे दिया है, process one, process two, process three, process four, process five. तो ये operating system का काम है कि कौन सा प्रोसेस हमारा पहले एग्जीक्यूट होगा, कोई किस ऑर्डर में होगा, इंक्रीजिंग ऑर्डर में होगा या फिर हमारा रेंडमली ऑर्डर में होगा। ये सब प्रोसेस का एग्जीक्यूशन हमारा प्रोसेसर को कौन डिसाइड करता है? Operating system. कि पहले प्रोसेसर किसको मिलेगा? प्रोसेस वन को। सेकंड, जब प्रोसेसर वन का टास्क कंप्लीट हो जाएगा देन वो किसको छोड़ देगा? प्रोसेसर को छोड़ देगा, उसका यूज़ नहीं होगा तो प्रोसेसर टू यूज़ करेगा। देन उसके बाद जब प्रोसेसर टू हमारा पूरा प्रोसेस हो जाएगा, सॉरी, जब हमारा प्रोसेस टू प्रोसेसर का यूज़ करके प्रोसेस कर देगा, पूरा कंप्लीट एग्जीक्यूट करा देगा, देन प्रोसेस थर्ड हमारा एग्जीक्यूट करेगा किस प्रोसेसर पे और कितने टाइम के लिए वो हमारा, कितने टाइम के लिए कौन सा प्रोसेस प्रोसेसर को यूज़ कर रहा है, प्रोसेसर को यूज़ करता है। ये सब काम किसका होता है? इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? प्रोसेस शेड्यूलिंग बोलते हैं। इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? प्रोसेस शेड्यूलिंग। मतलब हम शेड्यूल करते हैं operating system. Operating system का ये काम है कि वो शेड्यूलिंग करेगा कि कौन सा प्रोसेस हमारा कब एग्जीक्यूट होगा। नेक्स्ट वन है हमारा, ये तो हो गया प्रोसेसर मैनेजमेंट, मतलब कौन से प्रोसेस को कौन कब प्रोसेसर अलॉट किया जाएगा और कब डीएलोकेशन होगा, बीच में कोई और प्रोसेस इंटरप्ट, मतलब कोई और डिस्टर्ब, कोई और प्रोसेस डिस्टर्ब नहीं कर सकता प्रोसेसर को कि हमें ज़रूरत है तुम्हारी तो हमें सबसे पहले चाहिए। तो ये जो है शेड्यूलिंग कौन करता है? Operating system. नेक्स्ट वन है डिवाइस मैनेजमेंट। अब बात आती है डिवाइसेस की। डिवाइसेस क्या है हमारे, कौन से डिवाइसेस हैं जो हमारे यूज़ होते हैं? Input and output devices. Input और आउटपुट डिवाइसेस को हम क्या बोलते हैं? रिसोर्सेज बोलते हैं। Eighth one is device management. Operating system, इसमें क्या होता है? इसमें operating system हमारा, operating system डिसाइड करता है कि कौन सा डिवाइस, कौन सा डिवाइस किस प्रोसेस को दिया जाएगा, किस प्रोसेस को एलोकेट किया जाएगा। और कितने टाइम के लिए उसको, कितने टाइम के लिए वो रिसोर्स को यूज़ कर सकता है। ठीक है, अब हमारे पास प्रोसेस की लिस्ट है कि प्रोसेस वन एग्जीक्यूट होना है, process two, process three, process four. हर प्रोसेस की अपनी नीड है कि कौन सा प्रोसेस उसको चाहिए, कौन सा रिसोर्स उसको चाहिए कि वो प्रोसेस हमारा कंप्लीट हो जाए, एग्जीक्यूट कर जाए। तो ये कौन मैनेज करके रखता है, कौन डिसाइड करता है? operating system डिसाइड करता है कि कौन सा रिसोर्स किस प्रोसेस को कब दिया जाएगा और कब उससे लिया जाएगा, कितने टाइम के लिए वो यूज़ कर सकता है उस इनपुट और आउटपुट डिवाइस को। ठीक है, नेक्स्ट वन है हमारा ninth one is file management. Operating system अब क्या करता है, फाइल क्या होती है? फाइल हमारी वो फाइल होती है जो डेटा को स्टोर करके रखती है। तो operating system ये डिसाइड करता है कि कौन सा डाटा, कौन सा डेटा हमारा कौन सी फाइल में यूज़ होना है, कौन सी फाइल में स्टोर होना है, स्टोर हुआ है उसका क्या करके रखता है, रिकॉर्ड अपने पास रखता है कि कौन सी फाइल में कौन सा डेटा है। तो ये सारी चीज़ें हमारी, कौन सी फाइल हमारी कहाँ पर ट्रांसफ़र हुई, कौन सी फाइल हमारी, कौन सी डायरेक्टरी हमारी यूज़ हो रही है, ठीक है। तो ये सब हमारा operating system यूज़ करता है, operating system डिसाइड करता है, operating system कंट्रोल करता है एलोकेशन और डी एलोकेशन ऑफ मेमोरी, रिसोर्सेज, कहाँ पर हमारी चीज़ें हमारी कितने टाइम के लिए यूज़ होनी है, कौन सा प्रोसेसर देना है, कितने टाइम के लिए किस प्रोसेस को हमें प्रोसेसर एलोकेट कराना है, ये सब मैनेज कौन करता है, कितने कैसी सिक्योरिटी हमें प्रोवाइड करनी है, एरर आता है तो उसको कैसे सॉर्ट आउट करना है, ये सब सर्विसेज हमारी कौन प्रोवाइड करता है? Operating system. सो स्टूडेंट्स, अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ भी समझ में नहीं आया हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो कमेंट सेक्शन में। सो स्टूडेंट्स, आप पढ़ते रहिए, कंटिन्यूटी बनाए रखिए और कमेंट भी करिए मुझे, ठीक है। मुझे लगे कि आप कनेक्शन, मतलब आप मेरे से कनेक्ट हो, आप वीडियोस को देख रहे हो या फिर आप पढ़ रहे हो कुछ, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, आप अपना तब तक ख्याल रखिए। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye bye.